Hello friends, this is Deepak Singh और आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे फिशिंग कैट्स का। फिशिंग कैट्स का टॉपिक हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि रिसेंटली इसके ऊपर एक आर्टिकल आया था हिंदू न्यूज़पेपर में। इनफैक्ट इस साल स्टार्टिंग में भी एक आर्टिकल इस पे न्यूज़ आर्टिकल आया था, काफ़ी सारे न्यूज़पेपर ने उस पर कवर करा था। तो इस कंटेक्स्ट में मैं स्पीशी को कवर करूंगा। मैंने आपको पहले भी बोला हुआ है कि एनवायरनमेंट स्पीशीज जो होते हैं उसकी सबसे अच्छी कवरेज हिंदू न्यूज़पेपर में होती है अकॉर्डिंग टू मी। तो इस वजह से ज़रूर मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि हिंदू न्यूज़पेपर आप ज़रूर पढ़िए अपार्ट फ्रॉम इंडियन एक्सप्रेस। ठीक है, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इस पे एमसीक्यू पूछूंगा और फिर again in the three C approach that is comprehensive, concise and in a contemporary manner मैं ये लेक्चर कवर करूंगा। जो भी रिलेटेड प्रीलिम्स ओरिएंटेड इसके फैक्ट्स होंगे वो मैं सारे इसमें कवर करूंगा। ये टॉपिक प्रीलिम्स के लिए ज़्यादा रिलेवेंट है। ठीक है, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैंने जैसे प्रीवियस लेक्चर्स में भी एमसीक्यूज पूछे थे, आपसे एमसीक्यूज पूछूंगा। तो मेरा आज का पहला एमसीक्यूज है इस लेक्चर रिलेटेड कि wildlife institute of India ये कहाँ पे हेडक्वार्टर है। अगर मैं इसमें कुछ ऑप्शंस दूं आपको कि न्यू दिल्ली में है, ये आपका चेन्नई में है, देहरादून में है, शिलोंग में है, तो कहाँ पे हेडक्वार्टर है, या फिर कोलकाता में है। तो करेक्ट आंसर है इसका आपका देहरादून में है। ये तो चलो थोड़ा इजी हो गया। फिर मैं एक और एमसीक्यू पूछता हूँ, टॉपिक तो फिशिंग कैट्स का है पर एक्चुअली किसी कंटेक्स्ट में है। एक wild life sanctuary यहाँ पे collaring का प्रोजेक्ट कर रही है फिशिंग कैट्स का, तो ये कौन सी wild life sanctuary है? ठीक है, तो उसका करेक्ट आंसर है Coringa wildlife sanctuary, C O R I N G A. लिखने की स्पेलिंग नोट करने की जरूरत नहीं है, पीपीटी में वैसे लिखा हुआ है। तो ये wild life sanctuary आपकी कहाँ पे लोकेटेड है? हो सकता है फिशिंग कैट्स के ऊपर क्वेश्चन ना पूछे पर ये wild life sanctuary के बारे में क्वेश्चन पूछ ले। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बनता है। तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? कोरिंगा। अगर मैं आपसे आंसर करूँ शायद आपको लगा कि चलो थोड़ा साउथ इंडियन टच है, तो कहाँ पे है? कोरिंगा में हो सकता है, जैसे सी ओ आर हो गया, जैसे इस तरीके से, तो हो सकता है कूर्ग इन कर्नाटका हो गया, तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, केरला हो गया, तो कहाँ पे लोकेटेड है? इस तरीके से कंफ्यूजन हो सकती है। तो करेक्ट आंसर है इसका आंध्र प्रदेश है। और आंध्र प्रदेश में, चलो ये थोड़ा इजी हो जाएगा, वैसे आंध्र प्रदेश में है तो कौन सी रिवर इससे पास करती है या फिर उसके माउथ पे लोकेटेड है, कौन सी रिवर के एस्चुरी में है ये? तो इसका करेक्ट क्या आंसर होगा? अगर मैं आपको दूं इसका कि गोदावरी हो गई, कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई, या फिर नर्मदा हो गई, तापी ताप्ती हो गई। चलो आप लोगों को आंध्र प्रदेश में है सो है, तो इस तरह से गेस करना ईजी होगा। तो करेक्ट आंसर है इसका गोदावरी रिवर। ठीक है, तो हो सकता है इसी तरीके से घुमा फिरा के काफी मल्टीपल चीजें वो पूछ सकती हैं। तो ये आपका हो गया। इसी wild life sanctuary के कंटेक्स्ट में मैं कुछ और क्वेश्चन पूछ लूं कि if there is a statement that it is a Ramsar site, true or false? As of now it has been designated as a as a important wetland of international importance according to Ramsar Convention. So is it right or wrong?
तो the correct answer is it is wrong, it is not yet a Ramsar site. काफी सारी साइट्स इसके अंदर ऐड हुई हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट वेटलैंड है, पर इन स्पाइट ऑफ दैट, और इसको हैबिटेट डिस्ट्रक्शन भी काफी हो रही है, ये एक अलग से इशू है। And that is also the reason that fishing cats are also under threat because of the wetland destruction happening in Coringa Wildlife Sanctuary. तो मुझे भी थोड़ा स्पेलिंग देखने के लिए नीचे देखना पड़ ही गया, ठीक है, चलो होती रहती है चीजें। तो ये आपका करेक्ट uh, आंसर है कि it's not yet, so the statement is false that it is not of Ramsar site. ये रामसर साइट का अभी तक इसको डेजिग्नेट नहीं करा गया। एक और ट्रू और फॉल्स की एक स्टेटमेंट पूछूँ, ये इस वजह से पूछ रहा हूँ क्योंकि instead of asking a direct तीन चार ऑप्शंस वो होता है ना सिंगल स्टेटमेंट वाले एमसीक्यू की जगह, वो ये पूछ सकते हैं कि तीन स्टेटमेंट दे दे और उसमें से आइडेंटिफाई करने को कहें कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सी स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। सो, एक और चीज बन सकती है, Coringa has second largest stretch of mangroves. मैं फर्स्ट लार्जेस्ट तो बोला नहीं क्योंकि उसमें आप लोग अगर थोड़ा बहुत भी आप पढ़ रहे हैं तो आपको लोगों को आइडिया होगा कि Sundarbans in India has the largest stretch of mangroves in India. Okay, तो सेकंड लार्जेस्ट स्ट्रेच आपका कोरिंगा पे है, ट्रू और फॉल्स? एनी गेसेस? तो करेक्ट आंसर है यस, इट इज ट्रू। तो ये आपके Coringa Wildlife Sanctuary के कंटेक्स्ट में हो गए। और फिशिंग कैट्स के ऊपर आते हैं, दोनों टॉपिक मैं इसमें कवर कर रहा हूँ वैसे। फिशिंग कैट्स के ऊपर आए तो it only eats fish, as the name says, fishing cats. So it only eats fish, true or false? So it is false. It also eats many other species delicacies. इसका जब मन करता है डिफरेंट टाइप का कुजीन खाती है, बट प्राइमरीली इसका फिश है, लेकिन और भी चीजें ये कंज्यूम करती हैं। So it is false that it only eats fish. अब आते हैं इसके आईयूसीएन स्टेटस पे। International Union for Conservation of Nature की, नेचर की जो रेड लिस्ट है उसमें इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है अकॉर्डिंग टू 2000 ईयर्स, 2016 ईयर। मैं यहाँ पे स्पेसिफिकली बोल रहा हूँ कि 2016 के असेसमेंट के अकॉर्डिंग इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है। Its IUCN status according to 2016 assessment is vulnerable. इसमें थोड़ा सा डिबेट है, बट अकॉर्डिंग टू, क्योंकि काफी जगह पे मैंने वर्ल्ड वाइड फंड की जो वेबसाइट देखी तो उसके अकॉर्डिंग लिखा हुआ था कि इट इज एंडेंजर्ड। फिर मैंने हिंदू की वेबसाइट देखी तो उसमें लिखा वल्नरेबल, ऑल्दो हिंदू वगैरह में भी गलत है तो W W F is more reliable. फिर मैंने आईयूसीएन की वेबसाइट पे गया तो उसके अकॉर्डिंग उन्होंने लिखा है कि 2016 की रिपोर्ट के according it is vulnerable. So I will say that it is vulnerable. I stand by this because what IUCN has stated. Okay, तो इसमें कंफ्यूजन है डिफरेंट जगह पे, किसी ने एंडेंजर्ड लिखा हुआ है, किसी ने वल्नरेबल लिखा हुआ है, but according to the IUCN status of 2016 year it is vulnerable in spite of being under a lot of threat because of the destruction of wetlands. तो ये इसका आंसर है।
फिर साइट्स जो है आपकी, तो सी आई टी ई एस जो करके कन्वेंशन है जो इलीगल ट्रेड का बैन करती है, उसमें कौन से अपेंडिक्स के अंदर लिस्टेड है? Appendix 1, appendix 2, appendix 3, appendix 4। I don't know appendix 4 होता भी है नहीं, मैंने 3 तक ही सुने हैं, वो सिर्फ एमसीक्यू में 4 ऑप्शन बनाने के लिए मैंने बोल दिया है। पर कौन से अपेंडिक्स के अंदर लिस्टेड है? तो इसका अंदर करेक्ट आंसर है कि अपेंडिक्स 2 के अंदर लिस्टेड है, ठीक है, ये पूछ सकती है। और wildlife act of 1972 India का जो है उसमें कौन से शेड्यूल के अंदर लिस्टेड है? Schedule, uh, schedule 1, schedule 2, schedule 3, schedule 4। Again I would say I don't know whether there is a schedule 4 और नॉट। तो उसके अंदर लेकिन कौन से शेड्यूल है? तो करेक्ट आंसर है इसका शेड्यूल 1 के अंदर लिस्टेड है। आईयूसीएन का स्टेटस इसका वल्नरेबल है 2016 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। साइट्स के अंदर ये अपेंडिक्स 2 के अंदर लिस्टेड है और शेड्यूल 1 में लिस्टेड है under the indianwildlife act of 1972। तो ये प्रोबेबल एमसीक्यूज जो बन सकते थे इस टॉपिक पे वो मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिए हैं। जो कुछ और बचे हुए पॉइंट्स हैं तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें आपको लेक्चर में पढ़ा भी देता हूँ, आपकी दोबारा से रिवीजन हो जाएगी। Okay friends, so let's start the topic of fishing cats and Coringa wildlife sanctuary. ठीक है, तो ये आर्टिकल आया था आपका न्यूज़पेपर में, यहाँ पे आया था Coringa set for fishing cat collaring project. तो ये भी बन सकता है कि यहाँ पे कौन से wild life sanctuary ने कॉलरिंग प्रोजेक्ट रिसेंटली इंट्रोड्यूस करा है, तो ये आपका आंसर है कोरिंगा। उसमें क्या-क्या डेवलपमेंट्स आई हैं वो भी मैं आपको पढ़ा देता हूँ। मैंने आपको बताया था कि wildlife institute of India based in Dehradun will begin collaring 10 fishing cats in the Coringa Wildlife Sanctuary in Andhra Pradesh. और साथ में मार्च 2021 में, ये तो नवंबर की न्यूज है, ठीक है, sorry for my bad handwriting, तो लेकिन मार्च 2021 में भी एक न्यूज आई थी कि the first ever survey of the fishing cat in Chilka lake, that is Asia's biggest brackish water lagoon, started in March 2021। तो ये भी है कि चिल्का में भी, वहां पे लेक में भी, वहां पे जो एशिया का सबसे बड़ा ब्रैकिश वाटर लगून है वहां पे भी फिशिंग कैट का पहला सर्वे हुआ था। तो इस तरह से न्यूज में था। तो आप देख सकते हैं कि रेगुलरली न्यूज में है, तो हो सकता है इस साल के प्रीलिम्स में तो जैसे चलो नहीं पूछा, पर अगले साल के प्रीलिम्स में पूछ सकती हैं, क्योंकि 1.5 साल के current affairs पूछती है यूपीएससी। अब इस कॉलरिंग प्रोजेक्ट के बारे में भी बता दें तो इस तरह से मीन यही है कि पहले उसको काउंट करा जाएगा एंड उसमें से फिर 10 एनिमल्स फिशिंग कैट्स आपके सिलेक्ट करे जाएंगे, और ऑब्जेक्टिव ये है कि to study its habitat, feeding habits, threats और उसकी मूवमेंट को। 2018 में भी एक सेंसस वैसे करा गया था जिसके अकॉर्डिंग 115 फिशिंग कैट्स थी इस wild life sanctuary में, ठीक है। और एशिया में देखा जाए तो ये ऐसा नहीं कि पहली एक्सरसाइज है, ये भी एक स्टेटमेंट बन सकती है कि it is the first ever exercise being conducted in Asia to enumerate and do collaring of fishing cats. So that is wrong. A similar exercise has already been conducted in Bangladesh, क्योंकि वहां पे सुंदरबंस है, बांग्लादेश में तो काफी ज्यादा है, और वहां पे मैंग्रोव्स हैं, वेटलैंड्स हैं, तो फिशिंग कैट्स के लिए एक आइडियल हैबिटेट है। फिशिंग कैट का फेवरेट हैबिटेट ही आपका वेटलैंड्स होता है, नाम ही हो गया फिशिंग हो गया, तो वो आसपास इसलिए घूमता रहता है, ठीक है।
अब हम फिशिंग कैट के बारे में पढ़ लेते हैं। पहले साइंटिफिक नेम, ये इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हो सकता है डायरेक्ट वो कॉमन नेम पे ना जाए, साइंटिफिक नेम पे क्वेश्चन पूछ ले, ठीक है। तो राम प्रसाद शर्मा, दशरथ प्रसाद शर्मा सब पढ़ लेते हैं हम। तो साइंटिफिक नेम है इसका, थोड़ा सा डिफिकल्ट है तो इसको तोड़ मरोड़ के हम पढ़ लेते हैं छोटे छोटे पार्ट्स में। प्रियो नेल उरस, सो ये इसका नाम है प्रियो नेल उरस विवेरिनस। अब ये किस तरीके से भी आप जीभ मरोड़ मरोड़ के आप कैसे भी पढ़ सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है, मतलब साइंटिफिक नेम है प्रियोनेलुरस विवेरिनस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। It is a feline with a powerful built and stocky legs and it is about twice the size of a typical house cat. तो जो घर में आपके माऊ बिल्ली घूमती रहती है उससे डबल साइज है इसका, दोगुना साइज है इसका। तो इसकी बिल्ड काफी स्ट्रांग है, ठीक है। तो ये इस तरीके से देख सकते हैं। तो इसके फीचर्स वही है, small round ear, large eyes, muscular body. तो फिशिंग कैट आपकी जिम वगैरह बड़ी जाती रहती है। स्ट्रॉन्ग शॉर्ट फोल्ड लेग्स आपके इसका हो गया, and hindlegs, short tail, olive coat with dark spots and stripes. तो इसका ऑलिव कलर का कोट होता है, इसमें डार्क स्पॉट्स होते हैं, आप देख सकते हैं। Wide forehead with four vertical lines. तो इसका बॉडी स्ट्रक्चर है इस तरीके से ये दिखती है जी। तो ये आपका फिशिंग कैट हो गया। अब इसके बारे में, इसके फीचर के बारे में देख लेते हैं कि इसकी डाइट, इनको खाना पीना क्या पसंद है, जोमेटो से क्या ऑर्डर करती हैं ये। तो पहली बात तो ये बहुत बढ़िया स्विमर है। अब इसका नाम ही इंडिकेट करता है, फिश खाती है तो फिश खाने के लिए स्विम तो करना ही पड़ेगा। तो ये फिशिंग करने के लिए तो ऐसे करेंगे नहीं, टांगेंगे नहीं अपना। तो fishing cat is an adept swimmer and enters water frequently to prey on fish and it is also even known to dive to catch fish. तो इन्होंने स्विमिंग पूरी सीखी हुई है फिशिंग कैट ने, तो ये डाइव भी कर लेती हैं और फ्रीक्वेंटली ये पानी में जाती रहती हैं। तो ये तो इजी है याद करना। फिशिंग कैट इज नॉक्टर्नल, उल्लू है, रात की तरह जागती रहती है। And apart from fish also prey on frogs, crustaceans, snakes, birds and scavenges on carcasses of larger animal. तो ये भी हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ फिश ही खाती रहती हैं, और भी इनके मेन्यू में काफ़ी सारी चीज़ें हैं, डिपेंडिंग ऑन कितना डिस्काउंट मिल रहा है स्विगी और जोमेटो पे, तो ये काफ़ी चीज़ें और भी खाती रहती हैं। अब इसका हो गया, अब हैबिटेट की बात कर लेते हैं। तो ये इनकी डाइट के बारे में बात हो गई, किस तरीके से इनका ईटिंग बिहेवियर है, तो वहां से कुछ एमसीक्यू बन सकता है कि ये सिर्फ फिश खाती है, नहीं खाती या फिर क्या खाती है, तो ये हमने इसमें डिस्कस कर लिया। तो आई होप इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब इनके हैबिटेट की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने बताया था कि फ्रीक्वेंटली वाटर में एंटर करती हैं टू कैच द फिश, तो डेफिनेटली वेटलैंड्स इनका फेवरेट हैबिटेट होगा।
तो ये इनका फेवरेट हैबिटेट है। फेवरेट हैबिटेट है, ऐसा नहीं कि सर वहीं पे मिलती हैं, और भी इधर उधर घूमी घूमी करने जा सकती हैं वो, पर फेवरेट हैबिटेट इनका यही है। और मेनली फिर इंडिया में जब वेटलैंड्स हैं तो इंडिया में जैसे मेजर वेटलैंड्स हैं वो कहाँ पे हैं आपके, जैसे मैंग्रोव फॉरेस्ट ऑफ सुंदरबन हो गया आपका, ठीक है, foothills of the Himalayas along the Ganga and Brahmaputra river यहाँ पे हो गया, एंड इन वेस्टर्न घाट। ये सिर्फ मेजर एरियाज है जहाँ पे फिशिंग कैट मिलती है, पर और भी एरियाज में मिलते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था Coringa Wildlife Sanctuary Andhra Pradesh में है, तो वेस्टर्न घाट के अंदर नहीं आता, तो हर जगह पे मिलती हैं वहाँ पे। लेकिन मैंग्रोव्स की अच्छी खासी डेंसिटी है, वेटलैंड है, क्योंकि सेकंड लार्जेस्ट मैंग्रोव का स्ट्रेच है अकॉर्डिंग टू वेरियस सोर्सेज, तो इस तरह से वहाँ पे भी मिल जाती है। पर ये सारे काफी सोर्सेज हैं जहाँ पे फिशिंग कैट मिलती है। ये आपका हैबिटेट हो गया। अब हम बात करते हैं इसके कंजर्वेशन स्टेटस के बारे में। तो it is listed as vulnerable according to IUCN red list assessment of 2016। तो मैंने यहाँ पे क्लियरली मेंशन करा है, मैंने थोड़ी और रिसर्च करी कि लेटेस्ट रिपोर्ट कोई और हो, तो यही मुझे मिला है। यहाँ पे थोड़ी कुछ सोर्सेज ने मेंशन करा है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की साइट ने इंडेंजर्ड रेफर करा है, आई यू सी एन और कुछ वेबसाइट्स ने वल्नरेबल करा है। तो I am going by this vulnerable, ठीक है, according to me again as I clearly stating 2016। पर अगर आपको अपडेटेड सोर्स मिलता है तो आप कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हैं। So definitely I will retract from this. अब आते हैं CITES, convention on international trade in endangered species. Convention on international trade in endangered species, ये क्या कहता है कि ये according to this fishing cat is listed in appendix 2 part of the article 4 of CITES which governs international trade in the species. जो उसका नाम करता है, मेन ये ध्यान रखना है कि अपेंडिक्स 2 में लिखा गया है, ये वल्नरेबल है आईयूसीएन के अकॉर्डिंग और Indian wildlife protection act of 1972 के according fishing cat is included in schedule 1 and thereby protected from hunting. तो इसको हंट करना गलत है, अगर हंट करेंगे तो आपको सजा मिलेगी, जेल का पानी भी पीना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है आपका। और शेड्यूल अपेंडिक्स 2 में इंक्लूड करने की वजह से इसका जो इंटरनेशनल ट्रेड है इसमें वहां पे रेगुलेशंस हैं इसके वहां पे, और इसको हंटिंग नहीं कर सकते according to the schedule 1 of the Indian wildlife protection act, और ये वल्नरेबल है। तो ये कंजर्वेशन स्टेटस हो गया। थ्रेट क्या है, जैसे मैंने बताया था कि फेवरेट हैबिटेट है इसका क्या है, वेटलैंड्स है। अब वेटलैंड ही अगर थ्रेट में होंगे तो डेफिनेटली ये भी थ्रेट में होगा, तो ये इसका मेजर थ्रेट है। और वेटलैंड थ्रेट में क्यों है, because of human settlement, drainage from agriculture, pollution, wood cutting, ये इसके मेजर थ्रेट है। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर फिश का वहाँ पे अगर फिश पॉल्यूशन हो जाए, वहाँ पे फिश का जो इनका जो मेन प्रे है, डाइट है, अगर वो थ्रेट हो जाएगी तो वहाँ पे भी इशू रहेगा, क्योंकि अनसस्टेनेबल फिशिंग होगी। अगर आपकी जैसे होते है ट्रॉलिंग होती है उस तरीके से होती है, मास फिशिंग होती है, तो इस वजह से भी वहाँ पे इसकी जान को खतरा हो सकता है फिशिंग कैट्स का वहाँ पे स्पीशीज का। और कभी कभार इनको स्किन के लिए भी पोच करा जाता है, पर मेजर थ्रेट है इनका वेटलैंड के लिए ही डिस्ट्रक्शन है, ये मेजर थ्रेट है। स्किन्स के लिए या फिर बॉडी पार्ट्स के लिए ट्रेडिशनल मेडिसिन में इंक्लूड करने का ज़्यादा मेजर थ्रेट नहीं है इनके कंटेक्स्ट में। अब हम बात करते हैं Coringa Wildlife Sanctuary के बारे में। It is a wildlife sanctuary and estuary situated near Kakinada in Andhra Pradesh. इसके पास है, आंध्र प्रदेश में है, and it is a part of the Godavari estuary. ठीक है, एक ये भी पॉइंट हो गया कि कौन सी रिवर इससे पास करती है, कौन सी रिवर के पार्ट है ये। And it is the second largest, it has the second largest stretch of mangrove forest in India after Sundarbans. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। It is also home to various critically endangered vulture species like white backed vulture and long billed vulture. जब हम वल्चर का टॉपिक डिस्कस करेंगे तो उससे भी यहाँ पे इंटरलिंक्ड एक क्वेश्चन है कि ये जो Wildlife Sanctuary है ये critically endangered white backed vulture and long billed vulture को करती है। यहाँ पे इसका हैबिटेट है, यहाँ पे इसका कुछ एरिया को, इसके जो सराउंडिंग एरिया है उसको इको सेंसिटिव जोन भी डिक्लेयर कर दिया गया है, बट इस पूरे Wildlife Sanctuary को अभी तक रामसर साइट डिक्लेयर नहीं किया गया in spite of facing so many threats. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका लेक्चर था फिशिंग कैट का और Coringa Wildlife Sanctuary का। अगर इस लेक्चर के रिलेटेड कोई भी डाउट्स हैं तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हैं। अगर आपको लगता है इसी तरीके से और कौन-कौन से लेक्चर करने चाहिए तो उसके बारे में भी आप टाइप कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, वो लेक्चर और डिमांड भी हम कंडक्ट करेंगे। और फ्रेंड्स साथ में ये भी मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो आप लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। काफ़ी सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में हम अवेलेबल है, फेसबुक हो गया, टेली, अ, इंस्टाग्राम हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब हो गया, और ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो definitely reach out to us any time. So friends, this is Deepak Singh, have a nice day, bye.